मुझे कहने देजे की कौन फूल कैसा है तितलियां समझती है कौन फूल कैसा है तितलियां समझती है आज कल के लड़कों को लड़कियां समझती है और हस्रते हैं क्या दिल में खुल कि कहने ही पाती बाप की गरीबी को बेटियां समझती है आजरीन बेटियों की जाद भी अल्ला ने अजब बना रखी है कि ये जब अपने मा बाबा के घर होती है तो इन्हें अगर मन पसंद का सूट ना मिले अगर इन्हें मन पसंद की चूड़ियां और चप्पल ना मिले तो ये तहवार तक नहीं मनाती लेकिन ये ही बेटियां शादी के बाद मा बाप को राजी रखने के लिए एक नापसंदीदा शक्स के साथ पूरी जिन्दगी गुजार देती है आईए हम देखते हैं कि हमारी मश्रिकी दोशीजाफ क्या सोचती है घरागन की चाहर दीवारी में वो इस समाज को की जाविये से देखती है वो आज के सियासी किरदारों के जो जवाल हो रहा है उसके बारे में उसके क्या तासुराथ हैं ये तमाम बातें अगर शेरी पैकर में ढड़ी हुई देखनी हों तो हमें मुलाकात कर भी पड़ेगी महतरमा निककत मुरादाबादी से जो मुतरमा तस्नीम सिद्धी के बाद बड़ी जिम्मेदारी के साथ मुरादाबाद की नुमाइंदगी हंदोस्तान भर के मुशायरों में कर रही है इन चार मिस्रों के साथ उन्हें आवाज देता हूँ कि ये दिल बर्बाद करके इसमें क्यूं आबाद रहती हो ये दिल बर्बाद करके इसमें क्यूं आबाद रहती हो कोई कल कह रहा था तुम मुरादाबाद रहती हो और ये कैसी आदते मुझको अता कर दी मेरे मौला मैं सब कुछ भूल जाता हूँ मगर तुम याद रहती हो आईए जोड़ दार तालियों से इस्तक्बाल कीजिए हिंदोस्तान की मशूरो मारूफ शायरा मुहतरमा निकत मुरादाबादी माइक पर बहुत शुक्रिया हाजरेन मौजिस सामाई असलाम उलेकुम बड़ी खुश्तूरत निजामत कर रहे है नदीन भाई मैं मुबारक बात पेश करती हूँ बहुत शुक्रिया हूँ जो मुशायरे के कंवीनर है दुला भाई के वाले साहब भी है हलचल भाई का हुक्म मेरी हाजरी आपके दयार में पहली बार हुई है चार मिस्रों से अपने शेरी सफर का आगास करती हूँ डाईस के तवज्यों चाहती हूँ सद्रे महतरण से जी निगहत दता हो मैं पढ़ती हूँ देखें वक्त काफी हो चुका है मैं हाजिर करती हूँ सुने जी बिल्कुल दता हो जरा ठहरो चले जाना अभी ये रात बाकी है जरा ठहरो चले जाना अभी ये रात बाकी है करे बाते मुहबत की अभी जजबात बाकी है इलतिफाक करने के नौजवान की इधर है भई यार एहसास दिलाओ की जिन्दा हो जरा ठहरो चले जाना अभी ये रात बाकी है करे बाते मुहबत की अभी जजबात बाकी है कहा किसने ये तुझसे फोन पे बाते तु कर मुझसे खुशी लाने को चहरे पे तेरा मैसेज ही काफी है बहुत अच्छे इन सब को नमबर दे के जाईएगा ये रा दिन मैसेज करेंगे बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत शुक्रिया खुशी लाने को चहरे पे तेरा मैसेज ही काफी है देखे नदीम भाई मैं नोग जोग तो नहीं करूंगी लेकिन ये बीच बीच में ना बड़ी दखल अंदाजी कर रहे है देखे ये मुशारे का जरूरी हिस्सा भी होता है चार मिस्री इनके हवाले से मैं हाजर करूंगी देखे क्या कहना क्या कहना क्या है दिल लगी मैं भी दिल लगा के देखूंगी देखूंगी मुहब से मुस्कुरा की देखूंगी करते हूं मुहाबत का दावा तुम तो मैं तुम को प्यारे करने से पहले आजमा के देखूंगी जिंदगी से यही गिला है मुझे तुम बहुत देर से मिला है मुझे तुम मुहबस से कोई चाल तो चल हार जाने का होसला है मुझे पढ़े मोधरमा वा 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 भॉष्ट शुक्रिया आप नाजम सहाब ने अपना काम भी कर दिया मैं घजल तलाशने में रह गई जी जी बिलकुल आप तलाश ले गजल का मतला पेश करती हूं मैं मतला हाजर करती हूं जी जी बिलकुल हाजर करती हूं सुने जी निकाताता हूं उस घड़ी जिन्दगी अजनबी हो गई उस घड़ी जिन्दगी अजनबी हो गई जब तु मेरा हुआ मैं तेरी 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 हो गई क्या कहना निकाता बहुत अच्छे उस घड़ी जिन्दगी अजनबी हो गई और ये शेर उड़ी के हवाले से हाजिर करते हूं जी इरशाद आली मैं हूँ अलफाज उर्दू वो हिंदी जबाँ क्या कहना क्या कहना मैं हूँ अलफाज उर्दू वो हिंदी जबाँ हम जिधर को गए रोशनी हो गए हम जिधर को गए वोगी उस्टरी जिंदेगी अजनभी ये शिर वी पढ़ती हूं जी इरशाद्याली जी मैं शिधर दोपारा हजिर करती हूं जमील साबुक मैं जे रहे है ये बहुत बड़ी बात है औजाज की बात है मेरी खुश किसमती है मैं ये शेर दोबारा पढ़ती हूं देखे मैं हूँ अलफाज अर्दू वो हिंदी जुबाँ मैं हूँ अलफाज अर्दू वो हिंदी जुबाँ हम जिधर को गए रोशनी होगी वाँ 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 बहुत अच्छे क्या कहना निकत वाँ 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 अजनबी होगी और शेर बतोरे खास हाजिर करती हूँ जी इरशाद्याली पहले मेरा न कोई खरीदर था पहले मेरा न कोई खरीदर था तूने जहां तो मैं ख्यमती होगी क्या कहना क्या कहना हो बहुत अच्छे निकत अजनबी होगी वाँ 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 आखरी शेर गजल का मैं पढ़ती हूँ फिर उसके बाद आपकी अजाज़त होगी तो मैं गीत हाजर करूँगी है फजाओं में खुश्बू तेरे प्यार की है फजाओं में खुश्बू तेरे प्यार की है फजाओं में खुश्बू तेरे प्यार की इसलिए है कले शब नमी हो गई इसलिए है कले शब नमी हो गई इसी धड़ी जिन्देगी अजनबी हो गई बहुत शुक्रियाब जी बिल्कुल जी मैं गीत का मुखडा हाज़िती हूँ पढ़ते हूँ गीत को गीत के तरह से सुनना मैं हाज़िती हूँ जी बिल्कुल निकाता हो साथ चाहती हूँ मैं पढ़ती हूँ देखें तो उसे प्यार हूँ और बंद्धाजर करती हूँ पैरों में पायल याबोले सब भेद मुहबत के खोले पैरों में पायल या बोले सब भेद मुहबत के खोले तेरी याद सत्तुत तो तिल में फिर दर्द उठे हाले हाले को पैरों में पाइल या बोले सबवेत मुहबत केotte का ने तेरी आद सत्तुत तो तिल में फिर दर्द तूठे होले होले निगोडी पायल की जनकार निगोडी पायल की जनकार बताए सब को बारंबार लुहं को प्यार हुआ है हाँ तूं से प्यार हुआ है लो हमको प्यार हुआ है हाँ बस यह इसे आवाद लगाते रहें वक्त काफी हो चुका है वो भी बिशारे ठक चुके होगे जैसा सुन रहे हैं वैसा सुनने दीजिए मैं चार बहुत शुक्रियाब मैं बंद हाजिर करती हूँ आखरी बंद पढ़ती हूँ देखें जी अता हो फूलों पे बिकरी है शबनम ऐसे में कहा है तू हमदम फूलों पे बिकरी है शबनम ऐसे में कहा है तू हम दम, तेरे जाने से दिल लगता नहीं, घबरा जाता है पागल मन नजर ढूंडे तुझे को दिलदार, नजर ढूंडे तुझे को दिलदार, दिखा दे चहरा बस एक बाल, हमको प्यार हुआ है और ये आखरी चार मिस्रे खास तोर से आप सभी के नजर करती हूँ, बतोर खास दोएगा, मैं पढ़ती हूँ, देखें लोब अपनाया है हमने अलग अंदाज आ जाना लोब अपनाया है हमने अलग अंदाज आ जाना लोब करती हूँ अपने प्यार का आगाज आ जाना तुम्हारे प्यार की खाति यहां तक आ गई हूँ मैं हमारी याद आए तो मुरादाबाद आ जाना वाह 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 क्या सुनना चाहते हैं? आईए मोतरमा देखिए ये बड़ी मुहबबस से आवाज दी जा रही है आपको ये आप मुरादाबाद जाये ना जाये लेकिन इलतिफाद गंज में पकड़ पकड़ के जरूर सुनेंगे बहुत शुक्रिया मैं दुबारा हजर करती हूँ मैं पढ़ती हूँ देखिए लुब अपनाया है हमने अलग अंदाज आ जाना लुब अपनाया है हमने अलग अंदाज आ जाना लुब करती हूँ अपने प्यार का आगाज आ जाना तुम्हारे प्यार की खाते यहां तक आ गई हूँ मैं हमारी याद आये तो मुरादाबाद आ जाना वाह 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 हमारी याद अए तो मुरादाबाद आजाना आजाना बहुत शुक्रियाद देखिये आईए तो बस थोड़ी देर के लिए एक मतला एक शेयर और पढ़ देजिए ताकि लोगों की जो तशनगी है वो बुझ जाए उसके बाद आप फिरी हैं बहुत शुक्रियाद एक मतला एक शेयर मैं हाजिर करती हूँ इधर का महला भी खामोश है इधर का भी महला भी खामोश है सामने वाले बहुत अच्छे से सुन रहे हैं माशाआल्ला यह यह वाकई में सोय हुए थे अब जब इन्होंने गहुर से देख लिया तो यह जानगे काम की चीज़ है मैं मतला पेश करती हूँ देखे यही समझने के इन दोनों साइडर वालों की नजर है मैं पढ़ती हूँ देखे मतला पढ़ती हूँ देखे चोट जीगर पर लगती है नजरों से ऐसे वार ना कर चोट जीगर पर लगती है नजरों से ऐसे वार ना कर हिम्मत है तो सामने आजा हिम्मत है तो सामने आजा हिम्मत है तो ? मथम्मत है तो सामने आजा चचा जान के लिए रुकसार आप Heने भी बहुत कहा था जी जी बिल्कुल मैं किसी शायर का ये शेर है मैं चचा जान के लिए हाजिर करना चाहते हूँ जी जी बिल्कुल मेरे उपर मेरे रब की महरबानी देखिये जिसम बूढ़ा कर दिया और दिल जबा रहने दिया अरी वाह ये चचा जान भी जब शायर को सुनते हैं इसा लगता है कि ये बीमार हैं लेकिन जब शायरा को सुनते हैं तो इनके बड़ा जोशा आजाता है तो सालिम भाई ये काम जो है आपको शायरों के साथ भी करना चाहिए देखिये चचा उटके आते हैं कि नहीं जी जी निकात आपड़ें हिम्मत है तो सामने आजा छुप छुप के दीदार ना कर क्या कहना क्या क्या कहना इश्क किया है जिसने अकस बाद में ये ही कहता है बाद में ये ही कहता है इश्क तो है एक आग का दर्या इस दर्या को पर ना कर रहे वाँ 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 बहुत अच्छे क्या कहना क्या कहना इश्क तो है एक आग का दर्या इस दर्या को पर ना कर रहे इस तरिया को पार ना कर आखिर में-चार मिस्रे हाजिर करती हूँ फिर में अपने जिगालेंगी मिंपढ़ती हूँ देखें बेवफाई का में उLजाम नहीं ले सकती नहीं बिल्कुल लोट के आजा सनम मेरे प्यार की खाति भरी महफिल में तेरा नाम नहीं देशा बहुत अच्छे बाख